नमस्ते दोस्तों मैं कीरन मिस्रा अपने यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ दिवाली के दिन या फिर दिवाली के एक दिन पहले बहुत सारे घरों में दही बड़े या दही भल्ले बनाये जाते हैं तो आज हम भी वही बनायेंगे लेकिन मतुरा बिरिंदावन स्टाइल मतुरा बिरिंदावन स्टाइल इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि मैंने एक वीडियो में देखा था कि मतुरा बिरिंदावन मंदिर के पास में एक दही भल्ले की दुकान है जो की एक अलग सेप में बनाते हैं एक फीलिंग करके बनाते हैं और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनाते हैं उसको बनाने के लिए लंबी लाइने लगी लेर रहती हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम भी मत्रोब रिंदावन स्टाइल की दही भले बनाना तो यहाँ मैंने उड़त डाल को अच्छे से भीगा दिया था तीन से चार घंटे के लिए मैंने इसका सारा पानी छान लिया है इसको एक मिक्सी की जार में डाल के हम इसको पीस लेंगे इसमें हम इसमें डाल देंगे थोड़े से अद्रक के टुकड़े और हरी मिर्च हरी मिर्च अपने हिसाफ से कम्या ज़्यादा देख सकते हैं इसको हम पीस लेते हैं यह मैंने पीस लिया है पीसने के टाइम एक चीज का ध्यान रखिएगा कि हमें इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है तो यह हो गया है इसको एक बरतन में हम निकाल लेते हैं इसको मैंने निकाल लिया है, अब इसमें फटने में प्राबलम होगा, तो मैं इस पर्तन में ट्रांसफर कर दे रही हूँ इसको, यह मैंने ले लिया है, इसको थोड़ी सी फट लेते हैं आप जैसे भी चाहें वैसे फेटे इस तरीके से फेटे या हाथ से फेटे चम्मट से फेटे जो सुवीधा हो आपको वैसे ले लीजिएगा बिना पानी डाले हुए हमेने अच्छे तरीके से कम से कम 5-7 मिनट तक लगातार फेट लेंगे पान से 7 मिनट के बार जब आप देखेंगे तो यह थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है फलफी हो गया है और थोड़ा सा साइज में भी जादा हो गया है तो यह इसको अच्छे से फेटे Bennett हुए मुझे कम से कम 5-7 मिनट का समय लगा यह हमारा रेडि हो गया है तो एक बार हम इसको चेक करने के लिए पानी का जिस तरीके से पानी में डाल के चेक किया जाता है चेक कर लेते हैं तो मैंने छोड़ा सा पीस लिया है और पानी में जब इसको डाला ना तो ये देखिए ये उपर आ गया है तो मतलब की हमारा ये जो दाल का पेश्ट है वो अच्छा से डेडी है तो इसमें इसको साइड रखते हैं और उसके पहले एक चटनी बना लेते हैं तो यहाँ पे मैंने हरी चटनी के लिए थोड़े से धनिया ले लिए है आप पुदीना भी डाल सकते हैं लेकिन मैं पुदीना को स्किप कर रही हूँ धनिया के कॉंटिटी थोड़ा सा ज्यादा लीजिएगा ताकि यह देखने में अच्छा लगे हरा हरा सा और उसमें मैंने एक टमाडर ले लिया है आप चाहे तो टमाडर की चटनी बना सकते हैं या फिर धनिया और पुदीने की चटनी बना सकते हैं मिर्च आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा और मैंने थोड़े से इसमें अद्रक के टुकड़े ले लिये हैं छिलका उतार के इसको मैंने चॉप कर लिया है अच्छे से कुछ मसाले डालते हैं तो सबसे पहले डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और उसी के साथ ही मैंने काला नमक डाल दिया है जीरा पाउडर ले लिया है बिना नीबू का रस डाले हुए हम इने अच्छे से पीस लेंगे तो ये देखिए इसका कलर कितना सुन्दर लग रहा है तो धनिया की कॉंट्री ठोड़ा जादा रखिएगा बहुत अच्छी चटनी बनेगी इसको हम साइड रखते हैं और एक बार इसको चेक करते हैं तो इसमें भी हम कुछ मसाले अट कर लेते हैं सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर ले लिया है एक चमच के करी और उसी के साथ ही थोड़ी सी हिंग ले ली है हिंग जरूर डालिएगा हिंग डाल के ही बनाया जाता है और साथ में मैंने थोड़ा सा नमक ले लिया है अब हाँ से हम इने पांच मिनट के लिए और भी फेट लेंगे पांच मिनट के बाद यह बहुत अच्छा हो जाएगा रेडी हो जाएगा बनने के लिए तो पास मिनट तक और फेट सकते हैं हम इने और इसमें कुछ मिलाने की जरूरत हमें नहीं है तो ये हमने थोड़े से काजू किसमिस बदाम आपके पास जो भी ड्राइफ रूट से आप उसको ले लिए जेगा मैंने काजू किसमिस बदाम ले लिया है इसको बनाने के लिए हमें एक पॉलिथीन की जरूरत होगी तो मैंने इस तरीके से कट करके ले लिया है इसको भी रख लेंगे थोड़े से पानी की जरूरत पड़ेगी इसको भी रख लेंगे और ये हमारा पीसा हुआ दाल है तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना सबसे पहले हम ये पैकेट के उपर में हलका सा पानी लगा देंगे पानी लगा के जो हमारा दाल का पेश्ट है उसको इस तरीके से फैला लेंगे तो उसके बाद अंदर फिलिंग कर देंगे इसको देखिए इस तरीके से हम मोड लेंगे ये देखिए किनारे को हलका सा प्रेस करेंगे ताकि ये चिपक जाए आपस में और इसे हम चलते हैं कड़ाई में डालने के लिए तो मैंने यहाँ पे तेल रख दिया है तेल हमारा हलका गरम है हमें बहुत जादा गरम-गरम तेल में नहीं डालना है और इसको डायरेक्ट हम कड़ाई में डाल देंगे इन्हें हम तब तक टच नहीं करेंगे जब तक की कड़ाई छोड़ नहीं देगा उपर से इस तरीके से तेल डालेंगे ताकि ये चल्दी से पक जाए मैं ये पहला पीस बना रही थी तो मुझे लग रहा था कि ये साइज में थोड़े से बड़े हो गए है लेकिन मैं इससे थोड़े से और छोटे बनाना चाहूंगी आगे मैं आपको दिखाती हूँ मैंने इस तरीके से भी बना लिया था छोटे पीस में इन्हें हम इसमें से कड़ाई में से निकाल के जब गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए तो इधर मैंने पानी और जीरा नमक गरम करके रखा है हम इसमें इसको डाल देंगे ढकन लगा के हम तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे यह अच्छा से फूल जाएगा आप जिस तरीके से मैंने उठा के कड़ाई में डाला था तो पैकेट से इस तरीके से आप छोड़ाएंगे तो यह आराम से छूट जाएगा हाथ बचाते हुए आप इन्हें कड़ाई में डाल दीजिए इस तरीके से और इसी तरीके से जैसे तेल उपर से डालते हुए उलट पलट के हम इने golden brown कर लेंगे और इसमें से निकालके फिर पानी में डाल देंगे चलिये ये तो हमारा हो गया है बनालेंगे सारे को और इधर मैंने एक बरतन में दही ले लिया है दही को हम अच्छे से फेट लेंगे कोई गुठलिया या लंस वगर ना रहे दही को थोड़ा सा गाड़ा लग रहा है मुझे तो मैं इसमें 2-3 चमच पानी डाल के फिर से इसे अच्छे से फेट लूँगी इस तरीके से फेट के रेडी कर लिजी अपने दही को आप इसमें मीठा डालना चाहे तो डाल सकती है लेकिन मैं मीठी चटनी डालूँगी ये वीडियो मैंने अभी एक दिन पहले ही इस पे अपलोड किया था आप जाके जरूर देखिएगा ये 3-4 मेहने तक स्टोर करने वाली इमली की चटनी है जिसको मैंने बना के रख लिया था पहले से ही प्लेटिंग करते हैं तो इस तरीके से हम अपने ये बड़े ले लेंगे और इन्हें हम चाकू से कट कर लेंगे इस तरीके से साइज में बहुत बड़े हैं तो इस तरीके से आप कट कर लीजिए आप जितना छोटे पीस करना चाहें वैसे कर लीजिए उपर से हम दही डालेंगे इसमें ये देखिए आप अपने हिसाब से जितना खाना पसंद हो आप डाल सकते हैं ये हमारी हो गई इमली की चटनी और उसी के साथ ही ये धनिय की टमाटर की चटनी थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे उसके बाद जिसको जितना लगेगा उपने हिसाब से ले सकते हैं जीरा पाउडर और चाट मसाला डाल देंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे और साधा नमक भी डाल देंगे मैंने थोड़ी सी कुट्टी हुई लाल मिर्च डाल दी है इससे लुक अच्छा लगेगा उसके वाद अगर आप मिर्चा ज़्यादा खाना चाहते हो तो आप डाल सकते हैं और नहीं तो इस तरीके से आप थोड़ी सी भुजिया डाल दीजिये इसमें धन्या का पत्ती और हरी मिर्च डाल दीजिये मैंने यहाँ पर थोड़े से अनार के डाने डाले है बिल्कुल ऑप्शनल है अनार के डाने डालना लेकिन लुक देखने में बहुत अच्छा लगता है तो इस तरीके से आप ट्राई कर सकते हैं मज़ेदार से टेस्टी सा हमारा यह दही भले जो की काजो किसमिस भरा हुआ है अंदर तो एक नया टेस्ट मिलेगा चटपटा सा और लुक भी बहुत अच्छा लग रहा है तो एक बार जरूर ट्राई करिएगा मेरी इस रेस्पी को और आप सभी को भी दिपावली की बहुत बहुत धेशारी सूप कामना है तो आप इंजोआ करिए हमारी इस तरीके की दही भलो को और आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कोई सेजेशन देना है तो वो भी दीजिएगा जिसे कि मैं आगे अपने काम में और भी सुधार कर सकूँ तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यबाद